Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Rajasthan के prasiddh Dudhwali Bundi ke laddu. Friends, अगर आपने इन्हें कभी ट्राई नहीं किया है तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनते हैं। और अगर आपने एक बार इसे ट्राई कर लिया ना तो यकीन मानिए आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और इसे बार-बार खाना पसंद करेंगे और बार-बार इसे बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही सिंपल सी इसकी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी से लगते भी है। तो चलिए, हमें देर नहीं करनी चाहिए, बनाते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लिया है, उसमें मैंने दो छोटे बाउल भर के बेसन डाला है। अब फ्रेंड्स, मेजरमेंट आप ध्यान से देखिएगा। अगर आप दो बाउल से बना रहे हैं तो ये जो मेजरमेंट है इसी से बनाइएगा, और अगर आप कम बना रहे हैं, एक बाउल बेसन से बना रहे हैं तो जस्ट इसका आधा कर लीजिएगा। तो दो बाउल बेसन के लिए मैंने एक गिलास दूध लिया है। अब दूध से ही हमें इसका घोल तैयार करना है, पानी हमें इसमें बिल्कुल नहीं डालना है। तो एक बार डाला है, फिर अच्छे से मिक्स किया है, दूसरी बार डाल के फिर से मिक्स किया है। तो हमें तीन से चार बार में दूध डाल के इसका घोल तैयार करना है। तो एक बार थोड़ा सा डाल के मैंने इसे रख दिया है, ढक्कन लगा के साइड में हल्का सा बचा लिया है जब तक हम चाशनी बनाते हैं। अब चाशनी बनाने के लिए मैंने दो बाउल ही चीनी ली है, उसमें मैंने डाला है डेढ़ बाउल पानी। जब तक बेसन सेट होता है हमें चाशनी तैयार करनी है। तो इसके लिए पैन में मैंने डाला है दो बाउल चीनी और फिर मैंने डेढ़ बाउल पानी डाला है, इलायची पाउडर डाला है और हल्का सा मैंने इसे इस तरह से मिक्स कर दिया है। अगर आप एक बाउल बेसन से बना रहे हैं तो आपको एक बाउल ही चीनी डालनी है और आपको डालना है एक बाउल पानी। फिर मैंने इसमें ऑरेंज फूड कलर डाल के हल्की सी बस चिपचिपी चाशनी तैयार कर ली है। ज़्यादा हमें एक तार दो तार की नहीं करनी है, बस जो गुलाब जामुन की चाशनी होती है बस वैसी ही कर ली है। चाशनी अच्छे से तैयार है, गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और इसे रख दिया है साइड में। अब बेसन को चेक कर लेते हैं। जी बिल्कुल, बेसन भी अच्छे से रेडी है, हल्का सा फूल गया है। तो हमें पाँच से सात मिनट अच्छे से इस तरह से इसे फेंट लेना है ताकि हमारी जो बूंदी है बहुत टेस्टी बने और बहुत ही क्रिस्पी स्पंजी बने। तो जो बचा हुआ दूध था वो भी मैंने सारा इसमें डाल दिया है और अच्छे से कर लिया है इसे एक बार अच्छे से मिक्स। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसका घोल तैयार है। हल्का सा कलर के लिए मैंने इसमें डाला है ऑरेंज फूड कलर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालें वरना स्किप करें। अब हमें एक पिंच इसमें डालना है मीठा सोडा ताकि जो बूंदी है क्रिस्पी फूली फूली बने। एक पिंच ही डाला है और अच्छे से मैंने एक बार इसे मिक्स कर लिया है। अब आप देख सकते हैं बिल्कुल इसकी ड्रॉप अच्छे से गिर रही है, मतलब परफेक्ट गोल बन के तैयार है। अब इसे बनाने के लिए आप चाहे तो अदरक कसने का ले सकते हैं, चाहे तो पूड़ी निकालने की इसी झारी ले सकते हैं, बस इसी से परफेक्ट बूंदी बनेगी। फ्रेंड्स, आप चाहे तो ऑयल में बना सकते हैं, चाहे तो घी में बना सकते हैं, पर मैंने घी कढ़ाई में डाल के अच्छे से उसे गर्म कर लिया है। हाई फ्लेम पे मैंने गर्म कर लिया है और दो ड्रॉप मैंने बेसन के घोल की डाल के देखी है, अच्छे से परफेक्ट तुरंत डालते ही ऊपर आ रही है, मतलब अच्छे से सेट है। थोड़ा सा घी लगाया है और अच्छे से ग्रीस कर लिया है और हल्का सा एक चम्मच घी मैंने इसमें भी डाल के मिक्स कर लिया है और अच्छे से इसे फेंट लिया है। अब आप देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से तैयार है। तो जो झारी हमने घी लगा के तैयार की है उसे बस कढ़ाई के इस तरह से ऊपर रखना है और जो बैटर बनाया है वो इस पर इस तरह से डालते जाना है। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें बूंदें गिर रही है। हल्का सा हाथ से आप टेप कर सकते हैं चाहे तो, वरना वैसे भी इसमें बूंदें गिरेगी तो अच्छे से बूंदी बन के तैयार होगी। हल्का सा मैंने चम्मच से भी टेप कर दिया है। अब हमें इसे गोल्डन फ्राई करना है, क्योंकि हम जो लड्डू वाली बूंदी बना रहे हैं वो हल्की गोल्डन होती है, तो गोल्डन फ्राई की है। वैसे दूध वाली है तो फटाफट से ये हो जाएगी। तो हाई फ्लेम पे हमें पहले इसे डालना है और लो फ्लेम पे हमें इसकी सिकाई करनी है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। देख सकते हैं गोल्डन हो चुकी है और बिल्कुल एक एक मोती इसका बना है, मोतीदार ये अच्छे से बूंदी बनी है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सुंदर दिख रही है, बहुत ही क्रिस्पी भी है। और फिर मैंने एक बार इसे प्लेट में निकाल लिया है। फिर से जो झारा है उसे हमें साफ़ कर लेना है, उसी के अंदर हमें नहीं बनाना है, चाहे तो आप इसे धो सकते हैं। धो के सुखा के फिर से आप ग्रीस कीजिएगा ऑयल या घी से और फिर से हमें घोल डालना है। अगर आप उसी के अंदर डालेंगे तो बूंदी परफेक्ट नहीं निकलेगी, इसके जो दाने हैं वो लंबे हो सकते हैं, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। धो के ही हमें दोबारा करना है। हल्की मेहनत लगेगी पर बहुत टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही शानदार आपकी बूंदी बनके तैयार होगी। तो सारी बूंदी को अच्छे से इस तरह से गोल्डन फ्राई मैंने कर लिया है और आप देख सकते हैं एक एक दाना इसका रेडी है। अब जो चाशनी हमने बनाई थी वापस से हमें गैस पे रखनी है, हल्की गुनगुनी गर्म कर लेनी है और जो बूंदी तैयार की है वो सारी हमें इसमें डाल देनी है। अच्छे से सारी बूंदी मैंने डाल दी है और हल्का सा मैंने इसे एक मिनट पकने दिया है ताकि जो बूंदी है वो अच्छे से जूसी हो जाए और सारी चाशनी अंदर तक इसमें सेट हो जाए। अब जब तक वो पक चुकी है, मैंने उसे दो घंटे के लिए रखा है साइड में। दो घंटे जब तक वो सेट होती है हमें हल्का सा इसका मावा तैयार कर लेना है। तो मावा हमें बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस घर की जो नॉर्मल मलाई होती है वो डाली है मैंने तीन छोटे चम्मच, उसी के साथ आधा छोटा चम्मच चीनी, गुलाब जल डाला है, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसलिए। और फिर मैंने इसमें डाला है एक कप कोकोनट पाउडर। अच्छे से सभी चीज़ों को हमें बस मिक्स कर लेना है और कढ़ाई छोड़ने तक मैंने इसे पकाया है। अब वो भी अच्छे से ठंडा होने के बाद सेट हो जाएगा। तो दो घंटे मैंने इसे रखा है। बहुत ही अच्छे से बूंदी सेट हो चुकी है, आप देख सकते हैं, और एक एक दाना इसका खिल रहा है। अब इसमें हमें डालने हैं खरबूजे के बीज डाले हैं मैंने, इससे ही परफेक्ट बूंदी दिखती है, बहुत अच्छी भी लगती है। पिस्ता कतरन डाली है और गुलाब की पत्तियाँ डाली हैं। गुलाब की पत्तियाँ डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, बहुत ही सुंदर दिखेगी। और गुलाब जल तो हमने चाशनी में डाला ही है, तो बहुत अच्छा लगेगा इससे। फिर जो मावा हमने घर पे तैयार किया है वो मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो रेडीमेड मावा लाके भी आप इससे बना सकते हैं, पर इससे बनाएंगे तो भी बहुत अच्छा लगेगा। फिर दो छोटे चम्मच देसी घी डाला है और अच्छे से एक बार मैंने इस तरह से मिक्स कर लिया है। अब हाथों से हमें इसे मिक्स करना है ताकि जो मावा हमने बना के डाला है वो अच्छे से इसमें सेट हो जाए। और फ्रेंड्स, जो बैकग्राउंड में आवाज़ें आ रही हैं उसके लिए आप मुझे माफ़ कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी जगह रहती हूँ वहाँ बहुत शोर होता है। वैसे कोशिश यही होती है कि कोई आवाज़ें ना आए। अब अच्छे से मावा मिक्स करने के बाद हमें इसके इस तरह से लड्डू बना के तैयार कर लेने हैं। तो आपने देखा बहुत ही अच्छे से ये बन रहे हैं, परफेक्ट लड्डू बने हैं। अब आपकी इच्छा, छोटे बनाना चाहे बड़े बनाना चाहे, जैसे आप बनाना चाहे वैसे लड्डू आप बांध सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ के लड्डू बनाए हैं, तो हमारे सोलह से सत्रह लड्डू इस मेजरमेंट में बना के तैयार हुए हैं। अब मैंने एक मिठाई का डब्बा लिया है, उसी के अंदर मैंने ये लड्डू सेट कर दिए हैं। आप चाहे तो किसी को कहीं जा रहे हैं तो आप उनके यहाँ लेके जा सकते हैं, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। शुद्ध देसी घी के बने हमारे बूंदी के लड्डू तैयार है। फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और फ्रेंड्स, आप भी महंगी मिठाई लाना छोड़िए, घर पे ही सुपर टेस्टी से शुद्ध देसी घी के लड्डू बनाएं, इंजॉय करें। Thank you.